नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल brain booster में। दोस्तों, भारतीय संविधान के जो भाग हैं उन्हें याद करने की ट्रिक आज हम आपके सामने लेकर आए हैं। इस वीडियो को लाने का उद्देश्य केवल इतना है कि हाल फिलहाल के जो एग्जाम्स हो रहे हैं उसमें अभी उत्तराखंड के एग्जाम में संविधान के जो भाग है वह पूछे गए हैं। Ssc जीडी में भी यहाँ से प्रश्न पूछा गया है। इसके साथ में उत्तर प्रदेश के एग्जाम्स में भी ये संविधान के जो भाग है यहाँ से प्रश्न बने हैं। तो छोटी सी वीडियो होगी, पाँच सात मिनट की वीडियो है, लेकिन एक नंबर आपका पक्का हो सकता है यदि आप लोग वीडियो को अंत तक देखें और यहाँ से सीखने की कोशिश करें। आपको ट्रिक से भी सीखना है और इसके साथ साथ में आपको नॉर्मल जो पढ़ते हैं ऐसे भी सीखते हुए चलना है। ठीक है दोस्तों, देखिए आज हम क्या करने वाले हैं, तो संविधान के जो भाग हैं इन्हें याद करने की ट्रिक आपके सामने लेकर आए हैं। दो ट्रिक है। देखिए दोस्तों, ये जो ट्रिक है ये मुझे भी ऐसे ही गूगल से मिली है, मुझे अच्छी लगी तो मैंने यहाँ से पिक कर ली ताकि आपको भी इससे थोड़ा बहुत बेनिफिट हो सके। तो देखिए, अनुच्छेद एक से या भाग एक से लेकर दस तक की जो ट्रिक है उसे ट्रिक क्या है, ट्रिक देखिए, सरना मुनीम के सर पे सपने अनुज के देखती है। क्या कहा कि सरना मुनीम के सर पे सपने अनुज के देखती है। एक बार और फिर रिपीट कीजिए, सरना, सरना मुनीम के सर पे सपने अनुज के देखती है। ये ट्रिक है, इसमें आप भाग याद हो जाएंगे आपके एक से लेके दस तक। टोटल जो भारतीय संविधान है उसमें जो आपके 22 भाग है, ठीक है, तीन सौ पिचानवा आपके अनुच्छेद है। तो ये जो 22 भाग हैं इन्हीं भागों को आज हम याद करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को ऑन भी कर लें ताकि हमारी जो नेक्स्ट वीडियोस हैं उनका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए अब हम इन्हें एक एक करके देखते हैं। सरना मुनीम के सर पे सपने अनुज के देखती है। देखिए सबसे पहले सर, यहाँ पर जो सर है ये भाग एक है, ये हमने भाग दिया हुआ है इधर, भाग एक है संघ और उसके राज्य क्षेत्र। तो यहाँ पर जो सरना है इसमें से क्या लिया गया है, सर, और ये क्या है, भाग एक। भाग एक क्या बोलता है, संघ और उसके राज्य क्षेत्र के बारे में बोलता है भाग एक में। इसके जो अनुच्छेद है, देखिए जो महत्वपूर्ण अनुच्छेद है केवल मैं आपको वही बताऊंगा, अनावश्यक रूप से वीडियो को लंबी मैं बिल्कुल नहीं करूंगा। जो आपके काम के अनुच्छेद है, जो प्रश्न बन सकता है, केवल वही मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। तो अनुच्छेद एक से लेकर चार तक भाग एक में है, ठीक है। भाग एक का क्या बोलता है, संघ और उसके राज्य क्षेत्र, यानी कि जितना हमारा संघ है और उसका जो राज्य क्षेत्र है अट्ठाईस राज्य और आठ जो हमारे यूटीएस है यानी कि केंद्र शासित प्रदेश है, उनका जो वर्णन है भाग एक में किया गया है। तो ये बात आपको समझ में आई होगी, मैं उम्मीद करता हूं। दूसरा ना, सर ना, तो ना से बनती है नागरिकता, तो ये भाग दो में है। नागरिकता किस भाग में है? भाग दो में नागरिकता है और इसका जो आर्टिकल है वह पाँच से लेकर ग्यारह तक है। ठीक है दोस्तों, आर्टिकल कम पूछे जाते हैं कि किस भाग में कौन से आर्टिकल है, केवल ये पूछा जाता है कि भाग एक में क्या है, भाग दो में क्या है। अभी जो उत्तराखंड का एग्जाम हुआ था, मैं आपको बता दूं, उसमें प्रश्न ये पूछा गया था कि जो यूटीएस है, केंद्र शासित प्रदेशों का वर्णन हमारे भारतीय संविधान के किस भाग में किया गया है, प्रश्न ये था। तो यदि आपको पता होगा कि जो केंद्र शासित प्रदेश है उनका जो वर्णन है वो भाग आठ में है, तो आपको एक नंबर मिल जाएगा, अन्यथा आप एक नंबर से चूक जाएंगे। आपको चूकने नहीं देंगे यदि आप इस वीडियो को अंत तक देखते हैं। भाग एक बोलता है कि संघ और उसके राज्य क्षेत्र में, भाग दो बोलता है नागरिकता के बारे में। अब देखिए भाग तीन, भाग तीन बोलता है मौलिक अधिकार के बारे में। तो सरना, अब देखिए मुनीम, मुंह से बनता है मौलिक अधिकार। मौलिक अधिकार आपके बारह से लेकर पैंतीस तक दिए गए हैं। दोस्तों यदि आप इसकी कंप्लीट वीडियो देखना चाहते हैं, जो महत्वपूर्ण अनुच्छेद हैं, तो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, वहां पर वीडियो पड़ी हुई है। तो मौलिक अधिकार है बारह से लेकर पैंतीस तक दिए गए हैं। तो तीन नी बनता है भाग चार में, नी राज्य के नीति निदेशक तत्व, तो ये किस में दिए गए हैं? भाग चार में है राज्य के नीति निदेशक तत्व, और ये है छत्तीस से लेकर इक्यावन तक, आर्टिकल छत्तीस से लेकर इक्यावन तक इसका वर्णन किया गया है राज्य के नीति निदेशक तत्वों का। भाग चार ए, चार ए है मौलिक कर्तव्य, इसका जो अनुच्छेद है अनुच्छेद इक्यावन का ए है, और भाग चार के ए में। देखिए दोस्तों मैं आपको एक सवाल बताऊं, बड़ा जबरदस्त सवाल है। सवाल आपको यदि पसंद आएगा तो आप सब्सक्राइब जरूर करना और लाइक भी जरूर करना। यदि मैं आपसे कहूं कि भारतीय संविधान में कितने भाग हैं, कितने भाग हैं, और मैं आपको ऑप्शन दूं बीस, तेईस, चौबीस और पच्चीस, तो आपका आंसर क्या होगा? आपके पास तीस सेकंड का समय है, सोचकर बताइए क्या आंसर हो सकता है इसका। क्योंकि हमने अभी तक पढ़ा है कि बाईस भाग है, लेकिन बाईस ऑप्शन में ही नहीं है, तो आप क्या करेंगे फिर, आप कितने भाग रखेंगे? देखिए हाल ही के एग्जाम में पूछा गया ये प्रश्न है और ऐसा ही प्रश्न है, उसमें बाईस उन्होंने दिया ही नहीं ऑप्शन में, उन्होंने क्या दिए कि ऑप्शन कुछ ही पलट कर दे दिए, लेकिन बाईस नहीं दिए। तो इसका जो सही आंसर है, देखिए अभी यदि करंट की बात करेंगे तो करंट में अभी बाईस भाग है, नहीं पच्चीस भाग है, ठीक है। अभी कितने भाग हैं? पच्चीस भाग है। यदि ऑप्शन में बाईस ना हो तो फिर आप पच्चीस पर टिक लगाकर आएंगे, क्योंकि ये हाल के एक एग्जाम में पूछा गया है। देखिए ये पच्चीस कैसे हो गए, अब देखिए भाग चार है, उसी के अंदर एक और भाग बना दिया गया है, इस तरह ये पच्चीस हो गए हैं अब। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा, तो आप सब्सक्राइब जरूर करें। अब देखिए भाग पांच, भाग पांच में दिया गया है संघ, ठीक है, संघ। यदि प्रश्न बने कि संघ का वर्णन किस में है तो भाग पांच में है, राज्य का वर्णन किस में है तो भाग छह में है, ठीक। संघ भाग पांच में है और जो राज्य है वह किस में है, भाग छह में है। सातवां जो आपका भाग है, भाग जो सात है उसे खत्म कर दिया गया है, इसलिए उसका वर्णन नहीं है। अब देखिए भाग आठ संघ राज्य क्षेत्र, ये उत्तराखंड के एग्जाम में पूछा गया है कि भाग जो आपका संघ राज्य क्षेत्र है यानी कि जो यूटीएस है, केंद्र शासित प्रदेश है, उनका वर्णन कहाँ कर रखा है, तो आप क्या कहेंगे, भाग आठ में इसका वर्णन किया गया है। नौ, भाग नौ में देखिए, भाग नौ में है पंचायतें और नौ के ए में है नगर पालिकाएं, तो ये भी आपको याद रखना है। भाग नौ में क्या है, पंचायतें हैं, और नौ के ए में क्या है, नगर पालिका है। भाग दस, भाग दस में क्या है, अनुसूचित और जनजाति क्षेत्र, तो ये किस में है, भाग दस में। <coughs> सॉरी, ठीक है दोस्तों, भाग दस में क्या है, अनुसूचित और जनजातीय क्षेत्र। तो ये आपने देखा एक से लेकर दस तक इसका कोड क्या था, सरना मुनीम के सर पे अनुज के <clears throat> सरना मुनीम के सर पे सपने अनुज के देखती है, ठीक है। सरना संघ राज्य क्षेत्र, ना से नागरिकता, ठीक है, मुँह से मौलिक अधिकार, नी से नीति निदेशक तत्व, मैं से आपके मौलिक कर्तव्य हो गए, ठीक है, संघ स से संघ हो गया, र से राज्य हो गए, ठीक। इसके बाद आपका <clears throat> पैसे पहली अनुसूची का भाग ये खत्म कर दिया गया है अभी। आठवां आपका फिर संघ राज्य क्षेत्र है, इसके बाद में नौ में पंचायतें हैं, नौ के क में नगर पालिका है और दस में अनुसूचित और जनजातीय क्षेत्र है। अब देखिए ग्यारह से बाईस तक की जो याद अनुच्छेद है, जो भाग है, उन्हें यहाँ पर ये अनुच्छेद लिखा गया है, ग्यारह से बाईस तक के भाग, ठीक है, भाग को याद करने की ट्रिक है। देखिए, सब भारत के संग अधिक न कर आपस में अनशन, सब भारत के संग अधिक न कर आपस में अनशन। तो ये ट्रिक है ग्यारह से बाईस तक के जो भाग है उन्हें याद करने की ट्रिक है कि सब भारत के संग अधिक न कर आपस में अनशन। तो ग्यारह में क्या है, संघ और राज्यों के बीच संबंध। यदि केंद्र और राज्यों के बीच में संबंध की बात आ जाती है तो फिर किस में आएगा, भाग ग्यारह में। भाग बारह में देखिए वित्त संपत्ति संविदाएं, तो ये किस में आएंगे, भाग बारह में आएगा। यहाँ से अधिकतर वित्त के बारे में पूछा जाता है कि जो वित्त है वह किस में आता है, तो आप कहेंगे भाग बारह में। भाग तेरह, भाग तेरह में देखिए भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर व्यापार वाणिज्य और समागम, यानी कि भारत के भीतर राज्य क्षेत्र के भीतर व्यापार की यदि बात होगी तो वह किस में आएगा, भाग <clears throat> तेरह में आएगा। भाग चौदह में क्या आता है, संघ, संघ और राज्यों के अधीन सेवाएं, यानी कि जो सेवाएं हैं संघ और राज्यों के अधीन, तो वह किस में आएंगी, भाग चौदह में। दोस्तों मेरा आपसे एक प्रश्न है अभी कि भारत में कितनी केंद्रीय सेवाएं हैं अभी, ये आपको कमेंट करके बताना है, ठीक है, कितनी केंद्रीय सेवाएं हैं भारत के अंदर अभी।
भाग चौदह के ए में अधिकरण है, ठीक है दोस्तों, अधिकरण किसमें दिया गया है? चौदह के ए में अधिकरण दिया गया है। भाग पंद्रह में निर्वाचन है, ठीक है, निर्वाचन कहाँ दिया गया है? भाग पंद्रह में दिया गया है। भाग सोलह कुछ राज्यों के संबंधित विशेष प्रावधान, भाग सोलह में क्या दिया गया है? जो विशेष राज्य हैं, कुछ राज्य उनके लिए विशेष प्रावधान कर रखे हैं, ठीक, तो ये किसमें दिया गया है? भाग सोलह में दिया गया है। भाग सत्रह में क्या दिया गया है? भाग सत्रह में आपकी राजभाषा दी गई है, ठीक है, कहाँ दी गई राजभाषा? सत्रह में राजभाषा। अट्ठारह में आपका आपात उपबंध दिया गया है, भाग अट्ठारह में आपात उपबंध है। भाग उन्नीस में प्रकीर्ण है, ठीक है, प्रकीर्ण। भाग बीस में संविधान का संशोधन है। संविधान संशोधन की पूरी वीडियो आप अभी हमने अपने, अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड की हुई है, आप लोग उसे देख सकते हैं। भाग इक्कीस में अस्थायी संक्रमणशील और विशेष उपबंध इक्कीस में है और बाईस में संक्षिप्त नाम दिया गया है। तो दोस्तों ये बाईस के बाईस भाग हैं, आप इस वीडियो को एक बार और देख लीजिएगा तो ये आपके टोटल याद हो जाएगी। मैं आपको एक बार दोबारा रिपीट करा देता हूँ। देखिए ग्यारह में क्या है? संघ और राज्यों के बीच में संबंध है। बारह में वित्त है। तेरह में भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर व्यापार है। चौदह में संघ और राज्यों के अधीन सेवाएँ हैं। चौदह के ए में अधिकरण है। पंद्रह में निर्वाचन है। सोलह में कुछ विशेष वर्गों के प्रावधान दिए हुए हैं। सत्रह में राजभाषा है। अट्ठारह में आपात है। उन्नीस में प्रकीर्ण है। इक्कीस में संविधान का संशोधन है और बाईस इसमें अस्थायी संक्रमणशील और विशेष उपबंध दिए गए हैं, ये आपके इक्कीस में है। और बाईस में देखिए संक्षिप्त नाम दिया गया है, ठीक है दोस्तों। तो बहुत जल्दी हम एक और वीडियो अपलोड करने वाले हैं जिसमें जितने भी महत्वपूर्ण आर्टिकल होंगे उनका आपको बार उनमें जिक्र किया जाएगा और आपको अच्छी तरीके से प्रत्येक आर्टिकल को मिनिमम आपको सौ से एक सौ पच्चीस आर्टिकल कराए जाएंगे जो महत्वपूर्ण है, ठीक। तो दोस्तों उस वीडियो को देखने के लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा ताकि जब हम वो वीडियो अपलोड करें तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो दोस्तों इसी के साथ हम अपनी आज की वीडियो को यहीं विराम देते हैं। धन्यवाद दोस्तों।